आज का दिन काफ़ी विशेष है, आठ फरवरी वाले दिन। आज हमारे यहाँ chaturdrsi manaya जा रहा है, तो मैं भी उपवास में हूँ आज फ़िलहाल। तो चल रहे हैं मंदिर की तरफ, shivmandir पे। गांव के जो shivmandir, भोले बाबा का दर्शन करेंगे। दर्शन करने के बाद फिर फलहारी होगा, फलहारी होने के बाद फिर खाना खाएंगे सूर्यास्त के बाद ही। तो अभी शाम हो चु-, शाम हो चुका है, शाम का चार बज रहा है करीब। तो अब मंदिर पे आ चुके हैं, देख सकते हो काफ़ी भीड़ वगैरह है। सारे लोग ये उपवास करते ही है आज के दिन में। कभी कोई उपवास करे ना करे, लेकिन आज के दिन में करते ही है। तो सामान वगैरह बिक रहा है। अब मंदिर पे आ चुके हैं। अच्छा अच्छा, आनंद बाबू है, ये मेरे पहचान का है यार, ये इनके भाई है। ये रहा हमारे shivmandir। आप चारों तरफ देख सकते हो कि काफ़ी भीड़ लगा हुआ है। तो अभी तो ऐसे ही पूरे दिन भीड़ का तांता लगा रहता है, कभी आना जाना ये ऐसे ही लगा रहता है। ऐसे भीड़ पूरे दिन चलता है, इसीलिए थोड़ा कम भीड़ भी दिख रहा है। तो मैं दर्शन करने अब चलूँगा। अभी पहले मैं आया हूँ तो एक काम रहे, किसी ने बता दिया दुकान पे से कुछ लाने को, तो मैं मेरे पहचान का ही था, तो मैं दुकान पे जा रहा हूँ सामान लाने के लिए। फिर सामान लाने के बाद फिर चलेंगे बाबा का दर्शन करने के लिए। फिर चलते हैं, अभी पहले सामान लाएंगे, उसके बाद फिर बाबा का दर्शन करेंगे। तो चलिए हम चलते हैं दुकान की तरफ और वहाँ से सामान लेंगे, उसके बाद चलेंगे। चलिए हम सामान उसको पहुँचा दिए, अब चलते हैं मंदिर में। जल भर लिए हैं, आप देख सकते हो मेरे हाथ में वो कलश था जिसमें जल था। अब बाबा जी के मंदिर में पहुंच चुके हैं, shivmandir में। ये रहा मंदिर का दृश्य, आप देख सकते हो चारों तरफ काफ़ी अच्छा लग रहा है अंदर का वो जो सजावट है। आप अब चलिए वहाँ से आ चुके हैं पूजा करके। फिर दुकानदार साहब ने मैदा लाने को बोल दिया, तो मैदा एक गमला में लेकर के इन्हीं को देने जा रहे हैं, मेरे बाबा लगेगा, तो इनको मैदा दे दिए। इसके बाद आपको मंदिर का दृश्य दिखाते हैं। मंदिर का दृश्य दिखाने के बाद फिर चलेंगे घर पे। तो चलिए थोड़ा साइड होकर के आपको मंदिर का दृश्य दिखा देता हूँ। तो यहाँ से आप देख सकते हो इधर लोग वगैरह खड़े हुए हुए हैं, खड़े हैं इधर। और फिर चलिए पहले मैं सोडा ले आता हूँ, सोडा लेने के बोल दिए हैं, फिर सोडा लाने के लिए चल रहा हूँ। मैदा तो दे दिए उनको, अब सोडा लाएंगे, फिर सोडा उनको देने के बाद फिर साइड होकर के मैं आपको वीडियो रिकॉर्डिंग करके दिखाऊंगा मंदिर का सारे दृश्य। तो ये रहा, आप देख सकते हो। ये आज के दिन मतलब कह तो रहा हूँ बहुत ज़्यादा आदमी उपवास करते हैं, चाहे कभी उपवास करा हो ना करा हो, लेकिन अभी ज़्यादा भीड़ नहीं दिख रहा है क्योंकि कंटिन्यू आदमी आते जाते रहते हैं। आते हैं, जल चढ़ाते हैं, उसके बाद फिर, अ, फल वगैरह खरीद करके घर वापस चले जाते हैं, क्योंकि मेला तो नहीं है जिसके कारण ऐसे लगेगा। तो चलिए ये सैलून में आ चुका हूँ मैं, इन्हीं के पास मैं बाल वगैरह कटाता हूँ। तो ये बैठा था दुकान पे ही, तो अंदर आ गया आपको दिखाने के लिए। यहीं पे मैं बाल कटवाया और कटवाता भी हूँ, कभी आता हूँ गाँव तो। तो अब चलेंगे घर ही, अब इधर भी घूम लिए, थोड़ा काफ़ी भूख लग रहा है, चलेंगे अब घर पे जाके फलहारी करेंगे, क्योंकि खाना तो अभी खाएंगे नहीं। तो फल वगैरह खाने के बाद फिर सूर्यास्त के बाद ही खाना खाना होगा। तो चलिए चलते हैं घर की ओर। तो सीधे चलते हैं, आप हमारे पीछे में देख सकते हो भीड़ थोड़ा बहुत दिख रहा है, सामान वगैरह सारे कुछ बिक रहा है, क्योंकि आज के दिन खाना भी काफ़ी अच्छा अच्छा बनाया बनेगा घर पे, सभी के घर पे, मेरे ही घर पे नहीं भाई, हर किसी के घर पे आज खाना बनेगा। जस्ट लाइक मैं बता दूं, जैसे कि एग्जांपल में कोई पकौड़ा बनाएगा, कोई दाल चावल, तस्मई खीर, पूड़ी, कुछ जिसको जो मन भाता है वो आज के दिन बनाएगा, अपना खाएगा पिएगा, मौज मस्ती। तो ये वाले दिन है, देख सकते हो आप, अभी तक आदमी जा ही रहे हैं, ऐसे ही सुबह से ही आ जा रहे हैं लोग। तो मैं कुछ सोचा ज़्यादा वीडियो बनाऊंगा तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, जिस कारण पूरे दिन का रिकॉर्डिंग नहीं करा। खैर मेरे उससे जितना बन पाया मैंने रिकॉर्डिंग करा। अब चलते हैं घर जल्दी जल्दी, आपको सड़क किनारे कितने लोग हैं उनको भी दिखाते चलूँगा, कैसे लोग आते हैं जाते हैं, कितने लोग हैं, जैसे मतलब आपको अंदाज़ा हो सके। आप देख सकते हो आगे पीछे भी बहुत सारे लोग आ जा रहे हैं। यहाँ से नहीं दिख रहा है यार, कोशिश कर रहा था मैं दिखाने का यहाँ से। ये मतलब बोलता रहा हूँ कि सुबह से ही भीड़ पे भीड़ लगा रहता है। तो आज इतना वीडियो बहुत बड़ा हो जाता जब शुरू से सु, अगर सुबह से ही बनाता तो, जिसे कारण सुबह से नहीं बना पाया। चलिए ठीक है, मैं दोपहर चार बजे से ही बनाया, लेकिन वीडियो पाँच मिनट का फिर भी हो चुका है। तो चलिए अब सीधे घर पे ही चलेंगे, इसके बाद फिर आगे का वीडियो मैं दिखाऊंगा कि आगे क्या काम करता हूँ और आगे का अपडेट देता रहूँगा। देखिए ये लोग भी हमारे पहचान के ही हैं, तो ये सब जा रहे हैं पूजा करने के लिए, चाची लगेंगी मेरी। तो चलिए अब चलते हैं फिर घर को वापस। ये मिल गई थी तो इनका वीडियो बना लिया मैंने। तो चलिए, तो फाइनली मैं आ चुका हूँ अपने दलान पे, वो पीछे।